Hello children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम चौथी कक्षा की उड़ान कार्यपुस्तिका के विषय Hindi का पाठ 2 टपका में आई हुई गतिविधि 6 और 7 को अच्छी तरह से सोल्व करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल Online Study Hub को सब्सक्राइब भी करें, साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो देखिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर है गतिविधि 6। ये लाइन पढ़िए बच्चों, यहाँ क्या दे रखा है? यहाँ दे रखा है वर्ग पहेली से छांट कर नीचे दी गई तालिका में लिखें। तो यहाँ देखो बच्चों, ये वर्ग पहेली दे रखी है और यहाँ पर नीचे एक तालिका दे रखी है। इसने कहा है कि इस वर्ग पहेली में से आपको नाम छांटने हैं और उन्हें यहाँ दी गई इस तालिका में लिखना है। तो हमें लिखना क्या है? यहाँ देखिए व्यक्ति, व्यक्तियों के नाम जो है वो इस तालिका में यहाँ पर लिखेंगे। वस्तुओं के नाम है वो यहाँ पर लिखेंगे। पशु पक्षी उनके नाम है वो हमें यहाँ लिखने हैं और स्थान, स्थान का नाम है वो हमें यहाँ पर लिखना है। यानी ये क्या चीज़ है बताओ, पता चला कुछ? व्यक्ति, वस्तु, स्थान, पशु पक्षी, इन सब के नाम है और उनको क्या कहते हैं? उनको कहते हैं नाउन। यानी कि Hindi में क्या कहते हैं? Hindi में इन्हें कहते हैं संज्ञा। यानी हमें यहाँ पर संज्ञा शब्द जो है बच्चों वो छांटना है। अब जैसे कि हम लेते हैं व्यक्ति, व्यक्तियों के नाम यहाँ एक तो लिख रखा है गीता और बाकी हमें इसमें से वर्ग पहेली में से छांटने हैं। अब छांट कर बताओ, व्यक्ति का नाम ढूंढना है हमें, बताइए क्या है? हम्म, हाँ बताओ बच्चों, ढूंढ लिया क्या? अब देखिए यहाँ देखो ये लिख रखा है, ये क्या है? गीता। ये यहाँ व्यक्ति, ये गीता यहाँ पर इसने ऑलरेडी लिख भी रखा है ना, ये है। अब और व्यक्ति का नाम देखते हैं, जैसे यहाँ देखिए ये दे रखा है मदन, ये हमें यहाँ पर लिखना है। इसी तरह से और देखेंगे, जैसे यहाँ पर है ये भारत, तो ये भारत स्थान का नाम है, हमें यहाँ पर लिखना है, ठीक है। इसी तरह से और देखते हैं हम, जैसे कि हैं ये देखिए यहाँ पर ये रहा चीता, तो ये पशु का नाम है, यहाँ लिखना है। इस तरह से ये काम आपको खुद करना है बच्चों। यहाँ पर इस वर्ग पहेली में से आपको ये शब्द छांटने हैं और यहाँ इस तालिका में लिखने हैं। ये सभी बच्चे आप खुद करेंगे। आगे दे रखा है यहाँ पर सही सर्वनाम छांट कर लिखें। सर्वनाम छांट कर लिखने हैं। यहाँ देखिए वाक्य दे रखे हैं, इन वाक्यों को अच्छी तरह से पढ़ना है। अधूरे वाक्य हैं ये, ये वाक्य पूरे करने हैं हमें। और कैसे करने हैं कि यहाँ पर जो सर्वनाम दे रखे हैं, देखिए हर वाक्य में दो दो सर्वनाम दे रखे हैं, उनमें से एक गलत होगा और एक सही होगा। जो सही होगा वो हमें छांट कर यहाँ लिखना है। जैसे यहाँ पहला वाक्य है, इसको पढ़िए एक बार, क्या लिख रखा है, मैं कल बाजार गई थी। इसमें यहाँ पर देखो सर्वनाम दे रखे हैं तुम्हारी और मैं। तो इन दोनों सर्वनाम में से अगर हम यहाँ तुम्हारी लिखते तो क्या बनता, तुम्हारी कल बाजार गई थी। तो ये तो सेंटेंस सही नहीं है, है ना। इसलिए यहाँ पर म जो है प्रोनाउन वो लगा है, मैं कल बाजार गई थी। ठीक है। अब इसी तरह से दूसरा सेंटेंस देखिए, क्या लिख रखा है, डैश एक शेर देखा। और यहाँ पर देखो दो प्रोनाउन दे रखे हैं, यानी दो सर्वनाम दे रखे हैं, मेरा और मैंने। इन दोनों में से एक सही होगा एक गलत होगा। जो सही है वही हमें यहाँ छांट कर लिखना है। तो बताइए, मेरा एक शेर देखा, ये वाक्य ठीक है क्या? नहीं, ये वाक्य ठीक नहीं है। मैंने एक शेर देखा, ये वाक्य बताइए ठीक है? हाँ, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर जो है वो मैंने आएगा, हम यहाँ पर लिखेंगे मैंने। अब इसी तरह से यहाँ पर ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़िए, क्या लिखा है, राम ने डैश खाना खिलाया। अब यहाँ दे रखा है उसे या उन्होंने, तो इनको लगा के भी देख सकते हैं हम। राम ने उन्होंने खाना खिलाया, अगर ये उन्होंने लिखें तो सही वाक्य बन गया क्या बच्चों? नहीं, ये बिल्कुल सही नहीं है। राम ने उसे खाना खिलाया, अब ये वाक्य बताओ ठीक है? हाँ, ये ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ पर जो है वो उसे आना चाहिए। ठीक है। अब आगे देखिए एक बार नेक्स्ट सेंटेंस, यह डैश बैग है, और सर्वनाम कौन से दे रखे हैं पढ़कर बताओ। तुम मेरा, यह तुम बैग है, ठीक है क्या ये? नहीं, ये तो गलत है। यह मेरा बैग है, ये सर्वनाम ठीक है? हाँ, तो यहाँ पर आएगा मेरा, यह मेरा बैग है। अब आगे देखिए बच्चों, आगे है मुहावरों के अर्थ लिखें। अब देखिए एक बार पहला मुहावरा देखिए, आग बबूला होना। इसके अर्थ लिखने हैं हमें, यहाँ पर जो जगह दे रखी है बच्चों उसमें लिखने हैं। तो बताइए मुझे, आग बबूला होना, इसका मुहावरे का क्या अर्थ होगा? बहुत गुस्से में होना।
आगे है नौ दो ग्यारह होना। नौ दो ग्यारह होने का क्या अर्थ है पता है? भाग जाना। खिल्ली उड़ाना। खिल्ली उड़ाना का क्या मतलब होता है? मजाक उड़ाना, यानी कि हंसी उड़ाना, ये भी कह सकते हैं हम इसे। अगर मगर करना। अगर मगर करने का मतलब होता है टाल मटोल करना, यानी कुछ काम करने के लिए अगर कहें तो वो अगर मगर करता है, इसका मतलब होता है टाल मटोल करना। अब आगे दे रखी है गतिविधि सात। निम्न के समानार्थी शब्द लिखें। यहाँ नीचे कुछ शब्द दे रखे हैं, इनके हमें समानार्थी शब्द बताने हैं बच्चों। समानार्थी का मतलब होता है उस शब्द के समान दूसरा अर्थ लिखना है हमें। जैसे कि यहाँ एक दिखाया भी गया है लिखकर सिंह, सिंह को शेर भी बोलते हैं, सिंह शेर। अब उसी तरह से यहाँ इसने पूछा है डर, डर का समानार्थी क्या होगा बताओ? हाँ शाबाश, डर का आएगा भय, और हमें यहाँ पर लिखना है। अब आगे है डाल, डाल का समानार्थी होगा टहनी। आगे दे रखा है हालत, और हालत का समानार्थी होता है स्थिति। अब आगे इसने दिया है कि यहाँ है वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखें। बर्तन बनाने वाला, बर्तन बनाने वाले को क्या कहते हैं बताओ? कुम्हार। ये इसने ऑलरेडी लिख रखा है, सभी बच्चों को ये याद भी करना है। आगे है सफाई करने वाला, सफाई करने वाले को क्या बोलते हैं बताओ? सफाई कर्मचारी। अब आगे है स्वास्थ्य की जांच करने वाला, बताओ उसे क्या कहते हैं बच्चों? जो हमारे स्वास्थ्य की देखभाल करता है, जांच करता है, क्या कहते हैं? डॉक्टर। और यहाँ है डॉक्टर या फिर हम कह सकते हैं वैद्य, Hindi में वैद्य कहेंगे। शिक्षा प्रदान करने वाला, शिक्षा प्रदान करने वाला उसको क्या कहते हैं? शिक्षक। अब आगे इसने यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन दिया है गतिविधि सात में कि दिए गए शब्दों को तितली के पंखों में उचित स्थान पर लिखो। यहाँ देखो कुछ शब्द दे रखे हैं, सभी बच्चे मुझे बताइए पढ़कर कि ये कौन-कौन से शब्द लिख रखे हैं। बस्ता, खुशी, रातें, नदी, खुशियाँ, बस्ते, नदियाँ। क्या है बताओ ये? एक वचन और बहुवचन है, है ना। यहाँ देखो ये तितली दे रखी है, तितली का पंख के अंदर यहाँ इस साइड एक वचन लिख रखा है, यहाँ लिख रखा है बहुवचन।
ये वचन का टॉपिक है बच्चों। एक वचन से बहुवचन में बनाना है। एक वचन जैसे कि यहाँ क्या लिख रखा है, ये रात, रात का बहुवचन क्या आएगा? रातें। अब इसी तरह से यहाँ एक वचन लिखना है हमें, जैसे है बस्ता, ये बस्ता दे रखा है ना, ये हमें यहाँ लिखना है बस्ता, और इसका बहुवचन क्या होगा बताओ? यहाँ पर लिखना है बस्ते। अब इसी तरह से यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखेंगे अगला खुशी, और खुशी का बहुवचन क्या होगा? खुशियाँ। यहाँ पर लिखना है आपको, ठीक है, खुशी खुशियाँ। और नदी, यहाँ लिखेंगे नदी और इस पर लिख देंगे नदियाँ, नदी नदियाँ। तो क्या हुआ, ये एक वचन से बहुवचन बनाया हमने। यानी एक वचन क्या होता है? एक वचन का मतलब है कि एक वस्तु का होना, और बहुवचन का मतलब होता है एक से ज़्यादा वस्तु का होना, ठीक है। जैसे बस्ता, बस्ता का मतलब है एक बस्ता, और बस्ते, बस्ते का मतलब है दो या दो से ज़्यादा। अब इसी तरह से है नदी, नदियाँ, नदी का मतलब है एक नदी और नदियाँ का मतलब है एक से ज़्यादा, यानी दो, तीन, पाँच, दस, बीस, तीस, ऐसे ज़्यादा, ठीक है। समझ गए ना एक वचन बहुवचन में अंतर? ओके, अब आगे देखिए फोर्थ क्वेश्चन दे रखा है इसने, निम्न शब्दों में स्त्रीलिंग लिखें। यहाँ देखो पुल्लिंग दे रखा है और ये स्त्रीलिंग दे रखा है। इन पुल्लिंग शब्दों का हमें यहाँ पर स्त्रीलिंग बनाना है। सभी बच्चे हेल्प करेंगे क्या मेरी बनाने में? चलो बनाओ फिर। ये है लड़का, लड़का का स्त्रीलिंग बनाना है, बताइए क्या होगा? लड़की, वेरी गुड। अब यहाँ पर है पिता, पिता का स्त्रीलिंग बताइए क्या होगा? माता। अब यहाँ दे रखा है घोड़ा, घोड़ा का स्त्रीलिंग क्या होगा? घोड़ी। ये है पति, पति का स्त्रीलिंग होगा पत्नी। तो सभी बच्चे ये जो भी मैंने ऊपर कराया है, जैसे मुहावरे आए, इसमें समानार्थी शब्द आए हैं, वाक्यांश के लिए एक शब्द है, और एक वचन बहुवचन है, स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग स्त्रीलिंग है, है ना। ये सभी याद भी करेंगे, अपनी कॉपी में भी लिखेंगे। तो बच्चों हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए बाय बच्चों।